नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्ट स्काई मुकेश अमबानी की बेटी इशामबानी और आनन्त पिरामल की शादी 12 दिसंबर को होनी है इस शादी की तयारियां शुरू हो चुकी है और राजस्थान के उद्यपुर में इस वक्त शाही शादी के कारिक्रमों की शुरुवात हो चुकी है बीते दो दिनों से इंटरनेट पर इस ग्रैंट शादी के चर्चों की बयार बह रही है इस रोयल शादी के कारिक्रमों का हिस्सा बनने के लिए बॉलिविट से सभी दिगर स्टार्स पहुंचे और जम कर मस्तिकी संगीत कारिक्रम में एक ओर जहां शारुख खान ने पतनी गौरी खान के साथ स्टेज पर पहुंच साथ में डांस कर समा बांधा तो वहीं प्रयांका और सलमान खान के डांस की भी खूब चरचाय रही इन सभी की वीडियोज और फोटोज हम आपको दिखाते चले आ रहे हैं अब शादी के कारिक्रमों में महमान बनी धड़क स्टार जानवी कपूर की एक ऐसी फोटो सामने आई है जिसे देख आप अपना दिल हार बैठेंगे इस फोटो में जानवी कपूर बेहद ही खूबसूरत और प्यारी नजर आ रही है जानवी कपूर ने बीते दिन ईशा अमबानी के संगीत कारिक्रम में इस ड्रेस को पहना था ब्लाक एंड स्किन ब्राउन कलर की इस ड्रेस में जानवी कपूर बला की खूबसूरत दिख रही है जानवी कपूर के इस अंदाज से आपकी नजरे हट ही नहीं पाएंगी जैपूर में इशामबानी और आनन्द पिरामल के प्री वेडिंग फंक्शन में जानवी कपूर ने अपने स्टाइलिश अंदाज से सभी के खोश उड़ा दिये उनकी ये तस्वीर सोशल मीडिया पर फान्स को बेहत पसंद आ रही है उन्होंने इस खास मौके पर बिंज और ब्लाक कलर का खुबसूरत गाउन पहना था इस गाउन के साथ उन्होंने पैरों में गोल्डन हील माच की हुई थी जानवी कपूर ने इस ड्रेस के साथ कानू में बड़े टॉप्स पहने हुए थे इसके अलाबा उन्होंने एक भी जूल्डरी नहीं पहनी जानवी कपूर आये देन अपने जबरदस ड्रेसिंग सेंस को लेकर सुर्ख्यों में चाही रहती हैं इस ड्रेस में भी वो काफी ग्लामरस नजर आ रही थी जानवी कपूर इस ग्राइन शादी में शिर्कत करने के लिए अपने पापा बोनी कपूर और बेहन खुशी कपूर के साथ पहुँची थी जानवी कपूर के अलावा इस ग्राइन शादी में दीबिका पादुकोन की रेड ड्रेस की भी खूब चर्चाए हो रही है वही शादी के कारक्रमों में अपनी देसी गर्ल ने वाइट कलर की साड़ी में अपनी योड सभी का ध्यान खीश लिया इसके अलावा किस सेलेबरिटी ने क्या पहना और कैसे अपनी मौजूद्गी को खास बनाया यह आप देख सकते हैं इन वीडियोस में इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ तब तक के लिए जुड़े रहे हमारे साथ